Hello friends, welcome to home food recipes. आज हम घर पे ही बाज़ार जैसा वेनिला कस्टर्ड पाउडर बनाएँगे। कस्टर्ड पाउडर का यूज़ कहाँ होता है ये सभी को पता होता है। इस कस्टर्ड पाउडर का यूज़ करके आप मिल्कशेक या बासुंदी बना सकते हैं, रबड़ी बना सकते हैं, केक, आइसक्रीम और कुल्फ़ी भी बना सकते हैं। और ख़ास करके फ्रूट सलाद या फ्रूट कस्टर्ड में तो इसका यूज़ होता ही है। बिना कस्टर्ड पाउडर के फ्रूट कस्टर्ड कभी भी नहीं बन पाता। और फ्रूट सलाद यानी कि फ्रूट कस्टर्ड की रेसिपी ऑलरेडी मैं चैनल ऊपर शेयर कर चुकी हूँ और उसमें मैंने यही कस्टर्ड पाउडर यूज़ किया था। फ्रूट सलाद के वीडियो की लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी ताकि आप देख सकें। तो चलिए कस्टर्ड पाउडर बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले एक छोटे मिक्सर जार के अंदर हम वन थर्ड कप चीनी ऐड करेंगे। जो मेज़रिंग कप्स आते हैं उसी से मैंने वन थर्ड कप चीनी ली है। और अब इस चीनी को हमें अच्छे से पीसकर पाउडर बना लेना है। चीनी को मैंने पीसकर पाउडर बना लिया है। अब हम इसमें वन थर्ड कप का आधा मिल्क पाउडर ऐड करेंगे। जितनी हमने चीनी ली थी उससे आधा हमें मिल्क पाउडर और कॉर्नफ्लोर ऐड करना है। तो अब वन थर्ड कप का आधा मैं इसमें कॉर्नफ्लोर भी ऐड कर देती हूँ। आप अपने घर की कोई भी एक कटोरी चीनी ले सकते हैं और उसकी आधी कटोरी आपको मिल्क पाउडर और आधी कटोरी कॉर्नफ्लोर ऐड करना है। अब इसमें हम आधा चम्मच वेनिला एसेंस ऐड करेंगे और जिस साइड हमने वेनिला एसेंस ऐड किया है उसी साइड हमें वन एट टीस्पून जितना केसर येलो फ़ूड कलर ऐड करना है। अगर आपके पास लिक्विड येलो कलर है तो आप वो ले लीजिए, मेरे पास ये पाउडर फॉर्म में है तो मैंने ये ऐड किया है। अब हम सब कुछ अच्छे से पीस लेंगे। तो फ्रेंड्स, आधा चम्मच पानी डाल के मैंने सब कुछ अच्छे से पीस लिया है, क्योंकि आप पानी डाल के नहीं पीसेंगे तो इसका जो रंग है वो निखर के नहीं आएगा। लाइट येलो कलर का हमारा कस्टर्ड पाउडर बनके तैयार हुआ है और इसे हमने आधा चम्मच पानी डाल के पीसा था, इसलिए इस तरह के इसके अंदर लम्स भी है। तो फिर से एक बार मैं इसे अच्छे से पीस लेती हूँ ताकि जो भी लम्स है वो टूट जाए और ये जो पाउडर है वो एकदम अच्छे से बन जाए। मैंने फिर से एक बार अच्छे से सब कुछ पीस लिया है। हमारा कस्टर्ड पाउडर बन तो गया है, लेकिन हमने आधा चम्मच पानी डाला था, इसलिए अब इसे हमें धूप में पाँच से दस मिनट के लिए सुखा लेना है ताकि इसमें कोई भी मॉइस्चर ना रहे। तो यहाँ पे मैं आपको दिखा देती हूँ, एकदम बिल्कुल बारीक मार्केट जैसा हमने इसे पीसा है। तो अब मैं आपको इसे एक प्लेट में भी निकाल के दिखाती हूँ। एक बार हम इसे स्ट्रेनर में स्ट्रेन कर लेंगे, फिर धूप में 10 से 15 मिनट के लिए इसे हम सुखा लेंगे। मैंने एक प्लेट में स्ट्रेनर में कस्टर्ड पाउडर जो हमने बनाया था वो ले लिया है। अब इसे हमें अच्छे से छान लेना है। और अभी आपको इसका जो कलर है वो लाइट येलो दिख रहा होगा, लेकिन जब आप इसे दूध में मिक्स करेंगे तो एकदम अच्छा गाढ़ा कलर इसका आ जाएगा। मेरे फ्रूट सलाद की वीडियो में मैंने यही होममेड कस्टर्ड पाउडर यूज़ किया है और आगे भी मैं आपके साथ इस कस्टर्ड पाउडर से बनने वाली कई सारे डिज़र्ट की रेसिपी शेयर करूँगी। तो ये देखिए, जो नहीं पिस पाया है उसे आप फिर से एक बार मिक्सी में चलाकर ऐड कर सकते हैं। ये बस पीसी हुई चीनी है जो थोड़ी बराबर नहीं पिस पाई है वो रह गई है। तो इसी तरह हम हाथों से इसे घिस लेंगे तो पीसी हुई चीनी सब पाउडर होके नीचे प्लेट में गिर जाएगी। अब इसे आपको 10-15 मिनट धूप में सुखाकर स्टोर कर लेना है।
तो फ्रेंड्स, आपने देख लिया ना कि घर पे ही बाज़ार जैसा कस्टर्ड पाउडर बनाना कितना आसान है। आप इसे एयरटाइट जार में भर के फ्रिज में पूरे एक साल तक स्टोर कर सकते हैं। तो आप भी ये कस्टर्ड पाउडर घर घर पे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आपको आज की मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो मेरे वीडियो को लाइक और शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। और अगर आपको मेरा यही वीडियो गुजराती में देखना हो तो उसकी भी मैंने लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye.